हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल Nikki's Rasoi में। आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही स्पेशल लंच बॉक्स रेसिपी, जिसे आप सुबह की जल्दी में सिर्फ पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। कोई ख़ास तैयारी नहीं चाहिए होगी इसके लिए, बस सिर्फ चावल को हमें भिगोकर पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देना है, जिससे कि चावल फूल जाएं। तो यहाँ पर चावलों को मैंने तीन से चार बार पानी से धोकर भिगोकर रख दिया था। अब Tomato Rice मैं कुकर में बनाने वाली हूँ, तो मैंने कुकर को हीट करने के लिए रख दिया है। इसमें दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ मैं। मैंने यहाँ पर पीनट ऑयल डाला है, आप कोई और ऑयल भी अपनी पसंद का यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है, हम डाल देंगे एक चम्मच चना दाल और एक चम्मच ही उड़द दाल। इन दोनों दालों से इसका फ्लेवर भी आएगा और न्यूट्रिशन भी इसका बहुत बढ़ जाएगा। दोनों दालों को कुछ देर के लिए ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ पर हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच राई दाना और जैसे ही राई दाना चटक जाता है, हम डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का अनियन, जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। कुछ भी खास तैयारी नहीं होती है इस रेसिपी में, बिना किसी कटिंग के, बिना किसी प्रिपरेशन के झटपट आप पाँच मिनट में इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं और बच्चों को बहुत पसंद आएगी ये। तो यहाँ पर प्याज भुन चुका है, कलर चेंज कर लिया है प्याज ने। अब हम इसमें डाल रहे हैं टमाटोज़। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटोज़ लिए हैं और इनको मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। साथ ही डाल देंगे नमक, जिससे टमाटर जल्दी जल्दी पक जाएं और कम टाइम में बनके तैयार हो जाए ये। साथ ही डाल देंगे हम एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। जैसे जैसे टमाटर पकेगा, जिंजर गार्लिक पेस्ट भी पक जाएगा। सारी चीज़ों को एक बार मिक्स कर देंगे और टमाटर के अच्छी तरह गल जाने तक हम इसे पका लेंगे। वैसे तो इस रेसिपी में चार से पाँच टमाटर पड़ते हैं और खूब सारे टमाटर के साथ Tomato Rice बनाया जाता है, लेकिन इस समय फ्रेंड्स टमाटर बहुत महंगे हैं, तो मैंने सिर्फ दो ही टमाटर यूज़ करे हैं। किसी और सीज़न में आप बना रहे हो तो ढेर सारे टमाटर डालिए, अच्छा लगता है, टेस्ट भी बढ़िया आता है और न्यूट्रिशन भी कई गुना बढ़ जाता है। तो यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें पक चुकी हैं, टमाटर भी खूब अच्छी तरह सॉफ्ट हो गया है, जिंजर गार्लिक पेस्ट भी फ्राई हो चुका है। उसका फ्राई होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो वो बहुत ख़राब फ्लेवर देता है। तो जिंजर गार्लिक पेस्ट, टमाटर, अनियन सभी चीज़ें अच्छी तरह पक चुकी हैं। अब हम इसमें डालेंगे सारी ग्रीन चीज़ें। ग्रीन चीज़ें लास्ट में डालते हैं जिससे उसका हरा रंग बना रहे। तो मैंने यहाँ पर तीन हरी मिर्च ले ली हैं और दस बारह करी पत्ते हैं। दोनों चीज़ें इसमें डाल देंगे। ये दोनों चीज़ें ज़रूर डालनी हैं क्योंकि करी पत्ते का फ्लेवर Tomato Rice में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आप चाहें तो थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन हरी मिर्च काफ़ी डाल दी है तो तीखा हो जाएगा ये। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा टैमरिन डाल रही हूँ। ये बीज निकली हुई इमली है, बहुत थोड़ा सा हमको लेके डाल देना है जिससे कि ये खट्टा बना रहे। अगर आप टमाटर ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो इमली की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैंने टमाटर कम डाले हैं तो थोड़ी सी इमली डाल दी है।
अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो चम्मच पाव भाजी मसाला। पाव भाजी मसाले की जगह सांभर मसाला या फिर मैगी मसाला भी यूज़ किया जा सकता है। फ्रेंड्स, इसमें कुछ सब्जी भी आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास बॉइल्ड कॉर्न रखे हों तो बॉइल्ड कॉर्न भी इसमें बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आपके बच्चे नूडल्स या पास्ता जैसी चीज़ें ले जाना पसंद करते हैं टिफ़िन में तो उनको उसकी जगह ये बना के दीजिए। चावल से बना होने के कारण ये बहुत हेल्दी है और टेस्ट में भी लाजवाब है। तो सब चीज़ें पक के तैयार हो चुकी हैं। अब हमें सिर्फ चावल डालना है और एक सीटी लगानी है। तो चावल यहाँ पर मैंने भिगो के रखा था, साफ़ कर लिया है। वो चावल पूरा मैं यहाँ पर डाल रही हूँ और चावल का डेढ़ गुना पानी हमें डालना है। यानी अगर आपने एक कटोरी चावल लिया है तो डेढ़ कटोरी पानी एक कटोरी चावल में पड़ जाएगा। तो सारी चीज़ों को एक बार मिला देंगे। तो मैंने लगभग एक गिलास चावल था तो मैं यहाँ पे डेढ़ गिलास पानी डाल रही हूँ। एक गिलास और आधा गिलास मैं और डालूँगी। अब कुकर की लिड ऑन करके हमें सिर्फ एक सीटी लगाने तक पका लेना है। एक सीटी आ जाएगी, गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और दो मिनट के लिए इसे रेस्ट करने देंगे। तो यहाँ पर कुकर की सीटी आ चुकी है, बस एक सीटी लगानी है। गैस की फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दी है। चलिए इसे खोल लेते हैं और बारीक धनिए से गार्निश कर देते हैं। एक चम्मच डालते हुए इसको बहुत हल्के हाथ से ऊपर नीचे कर देंगे और अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसे आप हरी चटनी, पीनट चटनी या फिर सिंपल से रायते के साथ सर्व कर सकते हैं। तो मैंने इसे सर्व किया है कैरेट के रायते के साथ में। और दूसरे बॉक्स में मैं डाल रही हूँ कुछ ड्राई फ्रूट्स। आप चाहें तो फ्रूट्स भी दे सकते हैं टिफ़िन में। तो ये परफेक्ट लंच टिफ़िन हमारा बनके तैयार है। आपने अगर इस तरह से बच्चों को बनाकर नहीं दिया है तो ज़रूर ट्राई करें। Tomato Rice अपने आप में एक कंप्लीट फूड है। टिफ़िन के अलावा आप इसे लंच या डिनर में बना सकते हैं। हेल्दी, तीखा और चटपटा Tomato Rice सबको बहुत पसंद आता है। तो ये थी हमारी आज की रेसिपी। आई होप आपको पसंद आएगी, ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching.